अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम क्लास ट्वेल्थ के BIOLOGY के फर्स्ट, सेकंड और थर्ड चैप्टर के MCQs डिस्कस करेंगे। ये MCQs आप लोगों को इंग्लिश की जो आप लोगों की बुक है, एक्सरसाइज की बुक, इसमें आप लोगों को दिए गए हैं। तो यहाँ पर जो है इसका उर्दू में आप लोगों को कन्वर्जन जो है मैं बता रही हूँ। तो आप लोग ये वाले जो क्वेश्चंस हैं वो तमाम क्वेश्चंस कीजिए, इंपॉर्टेंट सवालात हैं और इसके चांसेस हैं। तो जो आप लोगों का पहला सबक है reproduction in lower and higher plant, अदना और आला पौधों में तौलीद, इसके MCQs में नंबर वन, हशरात से ज़ैरगी पाने वाले आम फूल आम तौर पर रखते हैं। हशरात से ज़ैरगी पाने वाले यानी कि जो पॉलिनेशन हो रहा है, जो ज़ैरगी हो रही है वो इंसेक्ट के ज़रिए हो रही है, और इंसेक्ट्स के ज़रिए होने वाली ज़ैरगी को हम क्या कहते हैं, एंटमोफिली कहते हैं। यानी कि अगर शहद की मक्खी है या कीड़े हैं, वो क्या कर रहे हैं, फूल के ऊपर बैठ रहे हैं, तो जो पोलन ग्रेन रहेंगे, जो ज़ीरे रहेंगे, वो कैसे होंगे। तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन दिए गए हैं। तो पहला ऑप्शन सही है कि चिपचिपे ज़ीरे होंगे, स्टिकी पोलन ग्रेन होंगे और उनकी सतह जो है वो कैसी होंगी, खुरदुरी होंगी। तो जो फर्स्ट ऑप्शन है क्वेश्चन का, ए ऑप्शन, चिपचिपे ज़ीरे खुरदुरी सतह के साथ, ये आप लोगों का सही जवाब होगा। इसके बाद हम देखते हैं दूसरा सवाल, बैजक यानी कि ओव्यूल में तख़फ़ीफ़ी तक़सीम मियोसिस वाक़ होती है। तो मियोसिस किस में होती है? तो इसका जवाब होगा मेगा स्पोर मदर सेल यानी कला बजरा उम्मुल खुलिया, कला बजरा उम्मुल खुलिया यानी कि मेगा स्पोर मदर सेल के अंदर होता है। उसके बाद है प्लॉइडी की सतह मसावी नहीं होती। लूनियत यानी कि प्लॉइडी, जैसा कि अब हम हैप्लॉइड, डिप्लॉइड, ट्रिप्लॉइड कहते हैं, तो मसावी नहीं होती। किस में मसावी नहीं होती? तो सही जवाब है सी, सानवी मरकज़ा और दरु तख्म में। सानवी मरकज़े को कहेंगे सेकेंडरी न्यूक्लियस और इंडोस्पर्म को हम जो है वो दरु तख्म कहते हैं। ये सेकेंडरी न्यूक्लियस डिप्लॉइड होता है और इंडोस्पर्म जो है वो ट्रिप्लॉइड होता है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर फोर, ज़ैरगी करने वाले पॉलिनेटर को दर्ज ज़ैल से किस किस्म की ज़रूरत होती है, लेकिन नतीजा जनीनियाती तौर पर ख़ुद ज़ौजियत यानी ऑटोगैमी की तरह होता है। तो इसका जवाब होगा बाहम अज़दवाजी यानी इटेनोगैमी। अब आप लोगों को पता है कि सेल्फ पॉलिनेशन में ख़ुद ज़ैरगी के अंदर हमने ये दो पार्ट देखा था, ऑटोगैमी और इटेनोगैमी, यानी कि एक फूल से पोलन ग्रेन उड़कर दूसरे फूल पर जा रहे हैं लेकिन उसी प्लांट के, तो हम इसे क्या कहते हैं, इटेनोगैमी। इसके बाद सवाल नंबर पाँच, अगर फूलदार पौधे फ्लावरिंग प्लांट में दुगना क्रोमोसोम का नंबर बारह है, तब एक में क्रोमोसोम का नंबर छः होगा। तो देखिए, अगर डिप्लॉइड डबल क्रोमोसोम की तादाद कितनी है? बारह है तो उसका हाफ कितना हो जाएगा? हैप्लॉइड हो जाएगा छः। तो हैप्लॉइड कौन है? तो इंडोस्पर्म तो हैप्लॉइड नहीं है, ट्रिप्लॉइड रहता। और उसी तरीके से यहाँ पे जो ऑप्शंस है, लीफ सेल है, कॉटिलेडॉन्स है, ये भी नहीं है। तो सिनर्जिड्स जो है वो हैप्लॉइड होते हैं। सिनर्जिड क्या होते हैं? हैप्लॉइड होते हैं। तो सही जवाब होगा माविन खुलियात सिनर्जिड। अगला सवाल, बंद बीजा पौधों एंजियोस्पर्म में दरु तख्म यानी इंडोस्पर्म तैयार होता है डैश के ज़रिए या डैश की वजह से। तो आप लोगों को पता है endosperm triploid primary endosperm nucleus कैसे बनता है? जब हम पोलार न्यूक्लिया यानी खुतबी मरकज़े और नर ज़वाजे मेल गैमेट मिलता है तो क्या बनता है? इंडोस्पर्म बनता है। तो ऑप्शन सी यहाँ पर सही होगा। और सवाल नंबर सात, दर्ज ज़ैल में से ऑड की निशानदेही कीजिए। इसमें से कौन सा ताक है, मुतफरिक है, हमें पहचानना है। सबसे पहले है न्यूसेलस, दूसरा है एम्ब्रियोसैक जननी थैली, तीसरा है सुराखचा यानी माइक्रोपाइल, और चौथा है ज़ीरेदान यानी कि पूलन ग्रेन, ज़ीरा दाना यानी कि पूलन ग्रेन। तो देखिए न्यूसेलस, एम्ब्रियोसैक, माइक्रोपाइल, ये तमाम तीनों पार्ट जो है वो ओव्यूल के है, है ना, उल्टा बैजक जो है एनाट्रोपस ओव्यूल के है। सिर्फ जो चौथा है पूलन ग्रेन, वही जो है वो मेल का पार्ट है। तो ऑड कौन सा होगा? तो ऑप्शन डी जो है इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा। तो यहाँ पर आप लोगों को जो इंग्लिश की बुक में जो दिए हुए हैं क्वेश्चन, उसको हमने उर्दू में उसका कन्वर्जन देखा है। तो अब चलिए बढ़ते हैं हमारे सेकंड चैप्टर की तरफ। सेकंड चैप्टर जो है रिप्रोडक्शन इन एनिमल्स है। इसमें आप लोगों को जो MCQs दिए गए हैं, तो पहला सवाल है जुफ्ता यानी कि जायगॉट में पाए जाने वाले मरकज़ों की तादाद है। तो कितनी है तादाद जायगॉट में? दो है। उसके बाद है इनमें से कौन सा इंसानी नर तौलीदी उज़ू यानी ह्यूमन रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है। अब ऑर्गन की बात कर रहा है, उज़ू की बात कर रहा है। देखिए स्पर्म भी मेल में ही पाया जाता है, नुतफी सयाल सेमिनल फ्लूइड भी पाया जाता है, टेस्टिस भी होते हैं, ओवरीज भी होते हैं। तो ओवरीज तो फीमेल का पार्ट है। तो यहाँ पर अपने को एक उज़ू पूछ रहा है, तो उज़ू होगा टेस्टिस। सही जवाब है टेस्टिस। उसके बाद है नेक्स्ट क्वेश्चन, जेनिन यानी एम्ब्रियो का रहम यानी यूट्रस की दीवार से चिपकना कहलाता है। तो क्या कहलाता है? देखिए एम्ब्रियो यानी कि जो बेबी डेवलप हो रहा है वो रहम से, यूट्रस से, बच्चा दानी की दीवार से चिपकता है और नाइन मंथ तक वहीं रहता है। तो ये दीवार से चिपकने का जो अमल है इसे हम इम्प्लांटेशन यानी कि तनसीब कहते हैं। क्या कहते हैं? इम्प्लांटेशन यानी कि तनसीब।
अगला सवाल, सवाल नंबर चार, थैलियों यानी फॉलिकल का फटना और बैजा यानी ओहा का खारिज होना कहलाता है। तो क्या कहलाता है? देखिए हर मंथ में जो है क्या होता है, पीरियड्स के जो माहवारी का चक्कर है उसके चौदहवें दिन, कौन से दिन बोल रही हूँ मैं, जब फोर्टीन डे चलता है साइकिल का, उस टाइम में बैजा ओहा जो है वो क्या निकलता है, बाहर निकलता है और इसे हम बोलते हैं ओवुलेशन यानी बैजा खैजी। तो सही जवाब होगा बैजा खैजी, ऑप्शन सी ओवुलेशन। उसके बाद है सवाल नंबर पाँच, इंसानी मादा में बारावर बैजा रहम में नस्ब होता है। यानी कि जैसे ही मेल का स्पर्म और फीमेल का ओहम ये दोनों मिल गए हैं और इसके बाद बारह आवर बैजा यानी कि जाइगोट बन गया और ये जाइगोट जाकर चिपक जाएगा यूटेरस की दीवार पे, जिसे हमने क्या कहा था अभी, इम्प्लांटेशन। तो ये जैसे चिपक जाता है तो नस्ब हो जाता है। कितने दिन के बाद? बार आवरी के सात दिन बाद। याद रखिए फर्टिलाइजेशन के कितने दिन के बाद? सात दिन के बाद ये नस्ब होता है। चलिए बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। टेस्ट ट्यूब बेबी यानी टेस्ट ट्यूब बच्चा तकनीक कहलाती है। तो टेस्ट ट्यूब बेबी इसे कहते हैं, कौन सा फर्टिलाइजेशन है? In vitro fertilization. Option C याद रखें, क्या कहलाता है? In vitro fertilization. Important question है ये, क्वेश्चन नंबर सिक्स भी टेस्ट ट्यूब बेबी टेक्निक को इन विट्रो फर्टिलाइजेशन कहते हैं। अब क्वेश्चन नंबर सेवन देखिए कि यहाँ पर आप लोगों को ह्यूमन स्पर्म की डायग्राम दी गई है और यहाँ पे लेबलिंग की गई है ए बी सी डी यहाँ पर बताया गया है और इसमें आपको पहचानना है कि ए बी सी डी में एक्रोजोम कौन सा है। तो देखिए मैं बता लेती हूँ कि ऊपर जो ए है उसे हम एक्रोजोम कहेंगे। ए जो है ऊपरी हिस्सा, ये शक्ल किस काय की है? ये ह्यूमन स्पर्म की शक्ल है। काय की शक्ल है ये? ह्यूमन स्पर्म की शक्ल है, जिसके अंदर आप लोगों को जो ऊपर ए नज़र आ रहा है वो ए काय का है? एक्रोजोम का। क्या का ए है वो? एक्रोजोम का। जो बी आप लोगों को नज़र आ रहा है वो बी है न्यूक्लियस। बी क्या है? न्यूक्लियस। उसके बाद आप लोगों को जो सी नज़र आ रहा है वो सी है डिस्टल सेंट्रियोल। क्या है? Distal centriole. पहले प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल होता है, उसके बाद डिस्टल सेंट्रियोल होता है। तो उस यहाँ पर जो है पहले क्या रहेगा? प्रॉक्सिमल सेंट्रियोल रहेगा और उसके नीचे रहेगा डिस्टल सेंट्रियोल। उसके बाद जो डी है वो डी क्या है हमारा? माइटोकॉन्ड्रिया है, यानी कि तवानिया है। तो आपको कौन सा भी क्वेश्चन आ सकता। उसके बाद लास्ट की पार्ट तो आपको टेल नज़र आ रही है। तो ए बी सी डी, अब यहाँ पे ए पूछ रहा तो ए तो एक्रोजोम है, एग्जाम में कोई भी पार्ट पूछ सकता है। तो बी क्या है? न्यूक्लियस है। सी क्या है? डिस्टल सेंट्रियोल है। और डी क्या है? माइटोकॉन्ड्रिया।
इसके बाद हम देखेंगे अगला क्वेश्चन, लड़के में दाढ़ी की मौजूदगी है एक, तो लड़के में दाढ़ी आ रही है तो ये क्या है, एक उसके अंदर डेवलप होने वाले सानवी जिनसी खुसूसियात डेवलप हो रही है, सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स उसके अंदर आ रहे हैं कि लड़के के अंदर जो है दाढ़ी का आना, मूछ का आना, आवाज़ में करख्तगी का पैदा होना, उसी तरीके से फीमेल्स के अंदर भी पीरियड्स का आना, इसके बाद जो है पिंपल्स वगैरह आना और वेट का बढ़ना, ये तमाम कैरेक्टर्स जो है ये secondary sexual character S S C कहलाते हैं। याद रखें सानवी जिनसी खुसूसियात है। तो यहाँ पर जो है हमने सेकंड चैप्टर के MCQs देखे हैं। इसके बाद हम बढ़ते हैं हमारे अगले चैप्टर की जानिब, जो आप लोगों का तीसरा सबक है विरासत और तग़य्युर। विरासत और तग़य्युर के क्वेश्चंस में कुछ बता लेती हूँ। तो देखिए यहाँ पर जो स्टार के क्वेश्चन है, सवाल नंबर दस देखिए। दो मखलूती इख्तिलात डाईहाइब्रिड क्रॉस की दूसरी एफ टू नस्ल में चार मुख्तलिफ ज़ाहिरी किरदार फिनोटाइप वाले नौमौलूद ज़ाहिर होते हैं, जबकि जीनी किरदार जीनोटाइप। यहाँ पर आप लोगों को इसके क्या है आंसर बताने हैं। तो आप लोगों को फिनोटाइप, जीनोटाइप ये तमाम चीज़ें मालूम हैं। बोलिए फिनोटाइप क्या होता है? फिनोटाइप यानी कि जब हम शक्ली नज़ात की बात करते हैं, और जीनोटाइप यानी कि उसका जेनेटिक मेकअप होता है। तो अगर कभी एफ टू में चार मुख्तलिफ ज़ाहिरी किरदार ज़ाहिर हो रहे हैं जबकि जेनी किरदार, तो जीनोटाइप में कितने होंगे? तो जवाब होगा नौ। तो ऑप्शन बी जो है इसका सही जवाब है। इसके बाद हम देखेंगे सवाल नंबर चौदह, मिराबिलिस जलापा जो फोर्थ ओ क्लॉक प्लांट है, इसमें हमने इनकम्प्लीट डोमिनेंस देखा था, नामुकम्मल गलबियत देखी थी। तो इसके ज़ाहिरी किरदार यानी कि फिनोटाइप का रेशो क्या होता है? तो फिनोटाइप का रेशो कितना होता है? One is to two is to one होता है। इसके बाद अगला सवाल पंद्रह क्वेश्चन, जब ज़ाहिरी किरदार फिनोटिपिक और जेनी किरदार जीनोटिपिक रेशो का तनासुब यकसा हो, जब फिनोटिपिक और जीनोटिपिक रेशो दोनों भी क्या है इक्वल होते हैं, तो इसे हम इनकम्प्लीट डोमिनेंस कहते हैं, नामुकम्मल गलबियत कहते हैं। तो ऑप्शन ए सही होगा, जो एग्जाम्पल है जिसकी मिराबिलिस जलापा, जिसमें फिनोटिपिक रेशो भी one is to two is to one है और जीनोटिपिक रेशो भी one is to two is to one ही है। इसके बाद हम देखेंगे सवाल नंबर अठारह, विरासत का कॉलो कालोनी अजसामी नज़रिया यानी क्रोमोसोमल थ्योरी ऑफ इनहेरिटेंस किसने पेश किया है? बहुत इंपॉर्टेंट सवाल है, इसे पेश किया था सुटॉन एंड बोवेरी ने। इसके बाद अगला सवाल, अगर मरकज़ पारा यानी कि जो सेंट्रोमेयर है क्रोमोसोम के सिरे के नज़दीक मौजूद हो तो ऐसे क्रोमोसोम को हम क्या कहते हैं? अब देखिए सिरे के करीब मौजूद है, सिरे के नज़दीक मौजूद है, तो इसे हम कहेंगे एक्रोसेंट्रिक। तो ऑप्शन बी सही होगा, एक्रोसेंट्रिक। देखिए अगर सेंटर में है सेंट्रोमेयर तो मेटासेंट्रिक, सेंटर से थोड़ा दूर है थोड़ा सरक गया है बाजू तो सब मेटासेंट्रिक, एंड के करीब है सेंट्रोमेयर तो एक्रोसेंट्रिक, और बिल्कुल टेल पे है तो telocentric. Next question number twenty four, अगर क्रोमोसोम पर gene P Q R S T के अंदाज में मौजूद हो तो ज़ैल में से कौन सी जीन की जोड़ी का विरासती तौर पर एक साथ मुंतकिल होने का सबसे कम इम्कान है? तो यहाँ पर जो है ऑप्शन डी सही होगा, पी एंड एस। उसके बाद अगर रंग के अंधेपन का शिकार शख्स कलर ब्लाइंड हम जगती मामूल की नज़र रखने वाली औरत, यानी कि अगर एक कलर ब्लाइंड शख्स की शादी एक नॉर्मल कलर विज़न की औरत से हो जाए तो ऐसे में जो पैदा होने वाली लड़कियां हैं उनमें मर्ज़ का शिकार होने का इम्कान कितना होगा? तो यहाँ पर जो है ज़ीरो परसेंट होगा, मर्ज़ का शिकार होने का इम्कान ज़ीरो परसेंट होगा। आप क्रॉसिंग कीजिए, क्रॉसिंग करने के बाद आप देखिए। तो इस तरीके से हम लोगों ने यहाँ पर तीन चैप्टर के MCQs जो है वो कम्प्लीटली देख चुके हैं। तो आप ये तमाम क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कीजिए, इसके अलावा और अदर्स भी क्वेश्चन है इसकी भी प्रैक्टिस कीजिए, लेकिन ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट थे, आपके इंग्लिश एक्सरसाइज के थे, जिसका कन्वर्जन हमने उर्दू में आप लोगों को बताया है। इंशाल्लाह जल्द ही आप लोगों को अगले चैप्टर्स के भी जो है वो MCQs दिए जाएंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए जाएंगे। तो क्वेश्चंस की प्रैक्टिस कीजिए, एग्ज़ाम की तैयारी कीजिए और कुछ डाउट है तो हमसे पूछिए। अल्लाह हाफिज़।